हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे hiv test window period क्या होता है और एक्सपोजर के बाद कौन सी एचआईवी की टेस्ट कितने दिन बाद करानी होती है। इस वीडियो में आप जानेंगे window period का मतलब, कौन सा रिपोर्ट ना कराए, कौन से समय पर आपको कोई रिपोर्ट नहीं कराना है, पीसीआर क्वालिटेटिव रिपोर्ट कब कराना चाहिए, P twenty four antigen plus antibody combo reports आपको कब कराना चाहिए और रैपिड एंटीबॉडी रिपोर्ट कब कराना चाहिए। सबसे पहले समझते हैं एचआईवी में window period का मतलब क्या होता है। मान लीजिए कि किसी इंसान के अंदर एक तारीख को एचआईवी का वायरस किसी रूट से एंटर हुआ है, तो आप मान लो कि दो तारीख, पाँच तारीख, दस तारीख को रिपोर्ट्स कराएंगे, तो उस रिपोर्ट के अंदर एचआईवी का रिपोर्ट वायरस, शरीर के अंदर वायरस होने के बावजूद भी रिपोर्ट के अंदर एचआईवी का रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं आएगा। तो कहने का मतलब ये है कि जब एचआईवी का वायरस किसी इंसान के अंदर जाता है तो उस इंसान में लेबोरेटरी रिपोर्ट पॉजिटिव आने के लिए कुछ समय का वक्त चाहिए, उसके बीच में कुछ अंतराल चाहिए। तो जो ये अंतराल है, एचआईवी का वायरस शरीर के अंदर दाखिल होना और लेबोरेटरी के अंदर एचआईवी साबित करना, उसके बीच में जो अंतर है उसको window period कहते हैं। याद रखिए, एचआईवी का तीन किस्म की कैटेगरीज है और तीनों कैटेगरी का window period अलग-अलग होता है। हर किस्म की एचआईवी का टेस्ट का window period एक जैसा नहीं होता। अब कौन सा रिपोर्ट ना कराए इसको भी समझ लीजिए, तो आपका बिना वजह पैसा वेस्ट नहीं होगा। एक्सपोजर के बाद आपको एचआईवी हुआ है कि नहीं हुआ वो जानने के लिए आप सी डी फोर का रिपोर्ट मत कराइए, वो सिर्फ और सिर्फ एचआईवी पॉजिटिव लोगों के काम की चीज़ है। और दूसरा, आप कभी भी पीसीआर टेस्ट कराते हो तो लेबोरेटरी में जाने के समय उसको क्लियर कट बता दीजिए कि आपको एचआईवी का क्वांटिटेटिव रिपोर्ट नहीं चाहिए। एचआईवी का क्वांटिटेटिव रिपोर्ट से तो बेहतर है कि आप एचआईवी का क्वालिटेटिव रिपोर्ट्स कराइए, तो उससे आपको और एक्यूरेसी से आपका रिजल्ट पता चलेगा। इसीलिए याद रखिए, आपको पीसीआर का क्वांटिटेटिव रिपोर्ट्स नहीं कराना है, वायरल लोड का रिपोर्ट नहीं कराना है। कोई एक ही रिपोर्ट समय के अनुरूप आप कराओगे तो आपको एचआईवी का इन्फेक्शन नहीं लगा है वो आपका कंफर्म हो जाएगा। जिन लोगों का एचआईवी का रिपोर्ट है प्राथमिक रिपोर्ट पॉजिटिव आता है तो ही उसका दोबारा रिपोर्ट कराने की और कंफर्म करने की ज़रूरत है। सही समय पे कराया गया रिपोर्ट नेगेटिव आता है तो उस नेगेटिव रिपोर्ट्स को कंफर्म करने के लिए दोबारा रिपोर्ट कराने की कोई आवश्यकता नहीं है।
आपको मान लो कि मल्टीपल सेक्सुअल एक्सपोजर्स हुआ है या तो कोई और एक्सपोजर्स हुआ है, तो आखिरी जोखमी घटना से आपको पहले ज़ीरो से सत्रह दिन के अंदर कोई भी टेस्ट कराना नहीं है। आखिरी जोखमी घटना से सत्रह दिन के बाद आप सबसे जल्दी रिपोर्ट्स करा सकते हो तो वो यह वाला रिपोर्ट है, वो है पीसीआर टेस्ट। उसको आम तौर पर H I V one proviral DNA qualitative test या H I V one D N A detector के नाम से जाना जाता है। कभी किसी और लेबोरेटरीज में किसी और नाम से भी जाना जाए, ऐसा हो सकता है, लेकिन आपको एक बार मीन्स के श्योर करना है कि आपका रिपोर्ट क्वालिटेटिव रिपोर्ट का टेस्ट की कैटेगरी में आना चाहिए, आपको क्वांटिटेटिव रिपोर्ट्स नहीं कराना है। तो याद रखिए, लेबोरेटरी पे जाने के समय आप उसको क्लियर कट बता दीजिए कि आपको सिर्फ और सिर्फ क्वालिटेटिव रिपोर्ट्स कराना है। यदि आपके वहाँ पे होता है तो ही हमारा खून लीजिए और तो ही हमारा टेस्ट करिए। यदि आपके वहाँ पे क्वालिटेटिव रिपोर्ट्स नहीं हो रहा है तो आप हमारा खून ना लीजिए और हमारा टेस्ट ना कर ना करें और आप हमें मना कर दीजिए। ठीक है, इसकी कॉस्ट कितनी आती है? लेबोरेटरी से लेबोरेटरी में इसकी खर्चा, इसका जो कीमत है वो अलग-अलग रहता है। उसका रेंज पंद्रह सौ रुपये से लेके चार हज़ार रुपये के बीच में हो सकता है और ज़्यादातर लेबोरेटरीज में इसका खर्चा ढाई हज़ार से लेके चार हज़ार के बीच में है। आखिरी जोखमी घटना से 45 दिन के बाद कभी भी आप antibody plus P twenty four antigens report कराना है। अब यहाँ पे समझ लेते हैं कि जो हमने पहला जो सत्रह दिन के बाद रिपोर्ट्स कराया उनमें जो D D N A P C R N A P C R है, तो मतलब मीन्स के वायरस को जीनेटिक्स को डिटेक्ट करता है, और 45 दिन के बाद एंटीजन और एंटीबॉडी दोनों को डिटेक्ट करता है। एंटीजन का मतलब है कि एचआईवी का वायरस का पी ट्वेंटी फोर वाला एनवेलप का पार्ट प्लस जब ये वायरस अपने शरीर के अंदर जाता है तो कुछ समय के बाद अपने शरीर में उसके सामने लड़ने के लिए सैनिक बनना चालू हो जाता है। जो स्पेशल सैनिक है उसको एंटीबॉडी कहते हैं। तो 45 दिन के बाद जो रिपोर्ट्स कराएंगे उस, उस आप कर सकते हो कभी भी, वो है antibody plus P twenty four antigen. उसको दूसरा नाम है एच आई वी डुओ, या तो उसको एच आई वी कॉम्बो के नाम से भी जाना जाता है, और वो है अलाइजा की फोर्थ जनरेशन टेस्ट। ये काफ़ी अच्छी टेस्ट है। यदि आपको पैसे का दिक्कत है तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ आप 45 दिन तक रुक जाइए और 45 दिन के बाद आप ये रिपोर्ट आप 500 से 1000 रुपये के बीच में आप लेबोरेटरीज में करा सकते हो, क्योंकि पीसीआर टेस्ट मीन्स के काफ़ी जगह पे उपलब्ध नहीं होगी।
लेकिन ये फोर्थ जनरेशन टेस्ट उपलब्ध की संभावना काफ़ी ज़्यादा है और काफ़ी सस्ता भी है और सत्रह दिन और पैंतालीस दिन में थोड़ा अंतर है, लेकिन बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। तो मेरी राय है कि आप आखिरी जोखमी घटना से 45 दिन के बाद कभी भी ये वाला रिपोर्ट सब करा सकते हो। और मान लो कि आपके वहाँ पे ए रिपोर्ट्स उपलब्ध नहीं है, तो फिर आप आखिरी जोखमी घटना से 90 दिन के बाद कभी भी गवर्नमेंट के आईसीटीसी सेंटर जो होते हैं वहाँ पे आप रिपोर्ट्स करा सकते हो। वो कौन से किस्म, कौन सी स्टेज का रिपोर्ट, अलाइजा का कौन सा जनरेशन से, वो है अलाइजा थर्ड जनरेशन। या तो आप एच आई वी ट्राइडोट नाम का भी रिपोर्ट करा सकते हो, उस या तो उसको H I V antibody report के नाम से भी जाना जाता है। उसके कुछ और नाम है, कॉम्बैट है, रिट्रोक्विक, H I V rapid testing, या तो कभी किसी और टेक्निक से भी उसका और नाम भी हो सकता है। यदि उसका खर्चा गवर्नमेंट में जाओगे तो आपको बिना पैसा, कोई भी पैसा नहीं लगेगा और आपका रिपोर्ट फ्री में हो जाएगा। और मान लो कि आप प्राइवेट में रिपोर्ट्स कराना चाहते हो तो उसका खर्चा आपको आमतौर पर तीन सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये तक का आएगा। तो यहाँ पे जो हम नब्बे दिन के बाद जो रिपोर्ट्स का देखते हैं उसमें क्या देखते हैं, एंटीबॉडी देखते हैं। एंटीबॉडी क्या है, अपने शरीर में बने हुए सैनिक जो एचआईवी के सामने के लड़ने के लिए तैयार होते हैं उसको देखते हैं। नब्बे दिन वाला टेस्ट वो है एंटीबॉडी। जो पैंतालीस दिन पे देखते थे वो एचआईवी का पी ट्वेंटी फोर पार्ट भी देखते हैं प्लस एंटीबॉडी दोनों देखते हैं। और जो सत्रह दिन वाला जो रिपोर्ट्स था वो देखता है कि एचआईवी का जो उसका जेनेटिक्स पार्ट था डीएनए पीसीआर, वो उसका उसको उससे देखते हैं। और याद रखिए, सिर्फ एक ही टेस्ट से सही समय पे आपने किया है तो आपको एचआईवी का स्टेटस नेगेटिव आता है तो उसके बाद आपको कोई रिपोर्ट कराने की आवश्यकता नहीं है। यदि कभी किसी का रिपोर्ट पॉजिटिव आता है तो पॉजिटिव रिपोर्ट को कंफर्म कंफर्म करने के लिए दूसरे रिपोर्ट्स की ज़रूरत होती है। लेकिन सही समय पे की गई एक रिपोर्ट और यदि वो नेगेटिव आते हैं तो नेगेटिव रिपोर्ट्स को कंफर्म करने के लिए आपको वापस रिपोर्ट कराने की आवश्यकता नहीं है। और यहाँ पे मैं एक ख़ास सूचना देना चाहूँगा कि लोग रिपोर्ट के नीचे हुए चीज़ें पढ़ते हैं। याद रखिए, वो चीज़ें आम लोगों के लिए नहीं है, वो चीज़ें डॉक्टर्स के लिए है। तो आप कृपया उसको ना पढ़े, वरना आपके दिमाग में और ज़्यादा कन्फ्यूजन पैदा हो सकता है। तो मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इस वीडियो को आपको पसंद आया है तो यहाँ पे स्क्रीन में दिखाए गए राइट साइड पर जो सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक करके आप सब्सक्रिप्शन का सब्सक्राइब कर सकते हो, जिससे आपको आने वाले हमारे यहाँ हमारे हर गुरुवार और रविवार शाम को पाँच बजे या तो नया वीडियो रिलीज़ होता है या तो लाइव टॉक शो होता है। तो लाइव टॉक शो के दरमियान आप हमसे सीधा सवाल जवाब कर सकते हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए और आप हमारा अगला नोटिफिकेशन चाहिए आपको हर गुरुवार और रविवार शाम को पाँच बजे का वीडियो या तो लाइव टॉक शो का, जिसमें आप सीधा सवाल जवाब कर सकते हो। उसके लिए आप सब्सक्राइब बटन को दबाकर बेल आइकन को दबा दीजिए तो आपको सही समय पर नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और याद रखिए, यहाँ पर दी गई चीज़ें सिर्फ एक आम जानकारी के लिए है। अपने जीवन में लागू करने से पहले H I V AIDS specialist doctor से एक बार व्यक्तिगत रूप से राय लेना आवश्यक है। मेरा परिचय मैं आपको दे देता हूँ। मेरा नाम dr Ketan Ranpariya है। मैं H I V AIDS specialist हूँ। मेरा क्लिनिक सूरत में है। यदि आप सूरत से नज़दीक हो तो सूरत पर क्लिनिक पे दिखाने के मिलने के लिए आ सकते हो, या यदि आप सूरत से दूर हो तो आप मीन्स के मुझे सीधा ऑनलाइन कंसल्टेशंस कर सकते हो। और उस कंसल्टेशन ऑनलाइन कंसल्टेशंस करने के लिए यहाँ पे स्क्रीन पर दिखाए गए व्हाट्सअप नंबर पर आपको कांटेक्ट करना रहेगा। लेकिन याद रहे, वो कंसल्टेशंस फ्री नहीं रहेगा, वो पेड कंसल्टेशन से उसके लिए आपको कंसल्टेशन फ़ी देना होगा और उसके बाद ही वन टू वन कंसल्टेशन हो पाएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इस कमेंट सेक्शन में जो भी आपको अगला वीडियो कौन सा चाहिए वो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। थैंक यू. हम अगले हर गुरुवार और हर रविवार शाम को पाँच बजे मिलते रहेंगे। Stay at home, stay safe.